हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel agriculture tricks by N K में हार्दिक स्वागत करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि एग्रीकल्चर से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट वगैरह आता है या कोई ट्रिक वगैरह होती है तो हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाते रहते हैं। तो आज का यह वीडियो अपना ट्रिक के ऊपर होने वाला है, जिसके अंतर्गत मैं बात करूंगा आम के फल के अंतर्गत जो भी वृक्षों पर लगने वाले कीट हैं उनकी। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। तो अपना जो टॉपिक है आम के फल वृक्षों पर लगने वाले कीट यानी कि इंसेक्ट। तो इंसेक्टों के नाम कैसे याद रखोगे, तो उसकी आसान भाषा के अंतर्गत ट्रिकों की अपन बात करने वाले हैं। चलिए फर्स्ट अपन अपने पास में फर्स्ट इंसेक्ट आता है आम का फुदका, या जिसे कि mango हॉपर कहते हैं। इसका नाम है अमेरिटोडस अटकिनसोनी। तो आप लोगों को पता है कि हॉपर से अगर दिमाग के अंतर्गत आता है या फुदके से दिमाग में आता है तो कि जो कोई भी इंसेक्ट हो वो थोड़ा फुदक के चलता होगा ना। फुदके से अपन कोरिलेट कर सकते हैं कि ये फुदक कर चलता होगा। और अगर फुदक कर चल रहा है तो उसको मारना है आपको, तो किसी ना किसी चीज़ में अटकाना पड़ेगा या उसको पकड़ना पड़ेगा। तो अटकाने से और मारने से इसका नाम आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको चित्र भी दिख रहा होगा, तो आप आसानी से यहाँ पे ये चित्र देखकर भी कोरिलेट कर पाओगे कि जैसे कि कोई फुदका है या होपर है, उसको मारना है तो मारना से यहाँ पे देखिए एमरिटोडस है ना, तो मर आ रहा है ना, तो उसको मारना है तो ये मरने से आएगा। तो ए मरने से एमरी, क्या एमरिटोडस, तो एमरिटोडस क्या हो जाएगा, एमरिटोडस इससे याद हो जाएगा मरने से कि एमरिटोडस, मर आएगा तो मरिटोडस, तो एमरिटोडस। इसके अलावा मैंने बोला कि अगर आपको फुदका उछल उछल के चल रहा है तो उसको किसी ना किसी चीज़ में अटकाना पड़ेगा या पकड़ना पड़ेगा, तो अटकाने से आएगा एटकिनसोनी, तो एमरिटोडस एटकिनसोनी। तो आपको मैंने पहले ही कोरिलेट करके बताया कि इतना सा कॉन्सेप्ट दिमाग में रखिए कि आपके पास में कोई फुदका है, फुदका आते ही कोई भी इंसेक्ट फुदक फुदक के जा रहा है तो आपको उसको मारना है, तो उसको अटका कर मारना है। तो मारने से एमरिटोडस और अटकाने से अटकिनसोनी, तो एमरिटोडस अटकिनसोनी इसका आसानी से याद हो जाएगा। यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको ये जो आपका एमरिटोडस अटकिनसोनी है ये स्टेम के ऊपर लगा हुआ है, ये फ्लावर है उनको डैमेज कर रहा है, और ये एपिकल बर्ड वगैरह के ऊपर डैमेज कर रहा है, ये लीफ के ऊपर है। तो ऐसे आप ये अलग अलग पिक्चर देख सकते हो। चलिए अगर इसके कुछ मैं फैक्ट्स की बात करूँ तो यह आम का प्रमुख कीट है। इसमें निम्फ व प्रौढ़ क्या करते हैं, पुष्पक्रम व पत्तियों का रस चूस लेते हैं। तो यह ऊपर आपने देख लिया कि जैसे कि पुष्पक्रम पे भी अटैक कर रहा था और पत्तियों के ऊपर भी अटैक कर रहा था। लेकिन इसके अलावा काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है नियंत्रण से कि डाइमिथिएट होता है जिसका व्यापारिक नाम होता है रोगोर, तो इसकी दवा का आपको जीरो पॉइंट दो प्रतिशत क्या करना पड़ेगा, छिड़काव करना पड़ेगा फुदके के लिए। तो यह इम्पोर्टेंट है, ये कई बार पूछ लिया जाता है।
चलिए अब मैं दूसरे की मैं बात कर रहा हूँ, दूसरा इंसेक्ट की। तो सेकंड नंबर पे जो आपका इंसेक्ट आता है वो आता है मिली बग। तो मिली बग किसम mango मिली बग, तो यह mango के अंदर मिलेगी। और mango के अंतर्गत अगर मैं बात करूं कि आप लोगों ने देखा होगा कि जो मिली बग होती है वो एकदम वाइट वाइट होती है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रही होगी ये वाइट वाइट है, ये आपकी क्या है, mango मिली बग। तो जैसे कि आपको मिली बग याद आए, mango मिली बग, तो बग से याद रखना कि ये बग होती है एकदम छोटी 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 होगी बग, आपने काफ़ी देखी होगी। तो वो क्या होती है, एकदम बैठी हुई एकदम ड्रॉप्स की जैसे दिखती है ना, बूंदों की बूंदों की जैसे दिखती है। तो वैसे ही आप याद रखोगे ड्रॉ से ड्रोसिका और मेंजीफेरी आपके क्या होगा, नाम से याद रह जाएगा, mango से मेंजीफेरी। तो ड्रोसिका, ड्रोसिका यानी कि ड्रॉप्स के रूप में mango पर कैसे मिली बग मिलती है, बग होती है एकदम छोटी छोटी, और बग कैसे दिखती है दूर से, ड्रॉप्स के आकार की। तो ड्रॉप्स को कैसे पढ़ोगे, ड्रोसिका। तो ड्रॉप से क्या आएगा, ड्रोसिका और मेंजीफेरी आपका इससे नाम से कोरिलेट हो जाएगा। तो I hope आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी कि mango मिली बग क्या होगा, ड्रोसिका मेंजीफेरी। यह एक या दो बार वीडियो देखोगे तो आपको यह आसानी से याद हो जाने वाला है। बात करूँ आगे की, यह भी आम का मुख्य कीट है। इसके अंतर्गत निम्फ प्रौढ़ क्या करते हैं, कोशिकाओं का रस चूस लेते हैं और इसको डैमेज करते हैं। इसके अलावा इसका कंट्रोल भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो ये कंट्रोल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो उसकी भी मैं बात करूँ, निम्फ क्या करते हैं, ज़मीन से क्या करते हैं, पेड़ के ऊपर धीरे धीरे चढ़ते हैं, जिनके लिए अपन क्या कर सकते हैं, या तो उसके तने के ऊपर ग्रीस का या एल्काथीन की पट्टियाँ बांध सकते हैं या ग्रीस का लेप कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि जैसे ही ये इंसेक्ट ऊपर चढ़ेगा तो वो या तो चिपक जाएगा या फिर नीचे वापस गिर जाएगा। तो आप इसको तीस सेंटीमीटर ऊपर तने से बांध सकते हो। अगर बात करूँ इसके अलावा अगर आप रसायन वगैरह तो कार्बेरिल का छिड़काव कर सकते हो, आपको जीरो पॉइंट पच्चीस परसेंट का छिड़काव भी काफ़ी असरकारक देखा गया है। नेक्स्ट मैं बात करूँ आप क्या आती है आम की फल मक्खी यानी कि mango फ्रूट फ्लाई। जो फ्रूट फ्लाई है तो फ्रूट फ्लाई का नाम होता है बे बैक्ट्रोसेरा ड्रोसेलिस। तो बैक्ट्रोसेरा ड्रोसेलिस है तो उसके अंतर्गत अगर आप लोग अगर आप लोगों ने इंसेक्ट वगैरह पढ़े हैं तो उसके अंतर्गत अगर बैक्ट्रोसेरा आपके एक और के अंतर्गत नाम आता है जिसे कि आप तना छेदक कहते हो, mango का तना छेदक आता है, उसके अंतर्गत भी आप लोगों को क्या देखने को मिलेगा आपका बैक्टेरोसेरा रूफोमेकुलेटा, रूफोमेकुलेटा। तो उसके अंतर्गत भी बैक्टेरोसेरा आता है। तो बैक्टेरोसेरा तो आपको वैसे ही याद रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर कीट वगैरह है तो उसके अंतर्गत आपको कोई भी ऑप्शन आएंगे तो अपना मेन मोटो रहता है कि आप ऑप्शन देखकर कैसे राइट आंसर कर सकते हो। बैक्टेरोसेरा एक को भी और आ रहा है तो बैक्टेरोसेरा से अपन याद ना करके अपन क्या करेंगे कि जो आम की फल मक्खी होती है, अगर आपके घर के बाहर मक्खियाँ वगैरह है तो वो अंदर कैसे आएगी, डोर से आएगी। डोर का मतलब क्या होता है, दरवाज़ा। तो दरवाजे से ही तो मक्खियाँ अंदर आती है, तभी तो अपन क्या करते हैं घरों के अंदर दरवाज़ा बंद रखते हैं ताकि बाहर से मक्खी मच्छर वगैरह अंदर ना आ पाए।
तो ऐसे ही क्या करेंगे अपन, जो mango की फ्रूट फ्लाई है वो भी क्या होगा, डोर से याद रखेंगे। डोर से क्या होगा, डोर से लिस, तो बैक्टेरोसेरा डोर से लिस। तो जैसे ही आपको डोर याद आएगा कि फल मक्खी डोर, डोर से अंदर आ रही है, तो डोर से लिस देखते ही आपको ये आपका नाम सही हो जाएगा। बैक्टेरोसेरा आपका एक और इंसेक्ट के अंतर्गत आएगा, तो इसको तो आप वैसे भी कॉमनली याद कर सकते हो, या फिर डोर से लिस अगर नाम भी देख लेते हो आप तो आपका ये इंसेक्ट का नाम क्या हो जाएगा, एकदम राइट हो जाने वाला है। तो I hope कि ये ट्रिक आपको अच्छी लगी होगी। आम की फल मक्खी क्या हो गया, बैक्टेरोसेरा डोर से लिस, मतलब कि डोर से आ रही है तो डोर से लिस। चलिए इसका भी अगर कुछ फैक्ट्स की मैं बात करूं तो इसका आक्रमण से आम का फल अंदर से सड़ जाता है, अर्ध तरल बदबूदार पदार्थ में बदल जाता है। इसके अलावा मैं बात करूं कि जो इस कीट के कारण आम के फलों के निर्यात में बाधा आती है, अतः निर्यात के लिए किए जाने वाले आम के फलों को गर्म वाष्प यानी कि वेपर हीट ट्रीटमेंट किया जाता है। वेपर हीट ट्रीटमेंट से क्या हो जाती है कि इनके स्पोर मर जाते हैं और फिर ये इंसेक्ट इतना प्रभावशाली नहीं रहता। अब नेक्स्ट आता है आपके पास में स्टोन वीविल। तो स्टोन वीविल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रखता है क्योंकि आपके क्वांटा एंड पेस्ट के रूप में भी यूज़ होता है ये। तो इसके लिए मैं पहले इसके नाम की बात करूंगा कि mango स्टोन वीविल। तो mango के अंदर स्टोन क्या मतलब कि जो अंदर बीज वगैरह होता है उसके अंदर का जो वीविल लगती है उसे क्या कहते हैं, mango स्टोन वीविल। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे होगे कि ये देखो आप इसके अंदर ये सीड है, इसका बीज है, इसके अंतर्गत ये वीविल लगी हुई है ना, ये एकदम बीज के अंतर्गत लग जाती है इसके। और ये भाई ये ये जो मध्य फल बिकती है ये बाहर की ओर है ना, ये सीड के अंतर्गत लगती है। चलिए अपन पहले इसका नाम याद करने की कोशिश करते हैं। तो स्टोन वीविल को अंतर्गत अगर नाम से ही अगर याद करोगे तो देखो स्टेनोकेट्स मेंजीफेरी, मेंजीफेरी तो mango से याद हो ही जाएगा। स्टेनोकेट्स तो स्टोन से आएगा स्टेनोकेट्स, स्टोन इसमें भी है, स्टोन इसमें भी है, तो स्टोन से स्टेनोकेट्स, स्टेनोकेट्स। तो ये काट रहा है ना स्टोन को, यानी कि ये बीच में गुट्टी को काट रहा है, तो स्टोन से स्टेनोकेट्स यानी कि कट कर रहा है ना, तो स्टोन को कट कर रहा है तो स्टेनोकट्स। तो याद रखना स्टेनोकट्स, स्टेनोकट्स अगर एक दो बार याद करोगे तो स्टेनोकट्स मेंजीफेरी ये आपको याद हो जाएगा। I hope कि ये ट्रिक भी आपको अच्छी लगी होगी। इसके अलावा ये देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ये काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो तो हर एग्जाम के अंतर्गत ये पूछा जाता है एग्रीकल्चर के अंतर्गत। इसे गुठली की घुन भी कहते हैं। यह संगरोध का महत्व होता है। मैंने बोला था कि क्वांटा इंपॉर्टेंट सकता है ये, तो क्वांटा इंपॉर्टेंट का कीट है। प्रबंधन करने के लिए अपन क्या करेंगे, फलों को जो रेडिएशन होती है उनके द्वारा क्या किया जाता है, इसका उपचार किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं, तना छेदक। तना छेदक का नाम है बैक्टेरोसेरा रूफोमेलुकुलेटा।
तो I hope कि मैंने पहले भी बोला था कि इसके अंतर्गत जैसे कि आपके क्या आ रहा था, एक पेस्ट और आ रहा था, जैसे कि आम के अंतर्गत आ रहा था और वो आ रहा था आम की फल मक्खी के अंतर्गत। तो फल मक्खी के अंतर्गत अपन कैसे याद कर रहे थे कि जो मक्खी वगैरह होती है वो किससे आती है, डोर से आ रही थी। तो उसके अंदर भी क्या आ रहा था, बैक्टीरियोसेरा, जो आपका डोर से लिस, यानी कि डोर से आ रही थी, दरवाजे से आ रही थी, तो डोर से लिस, बैक्टीरियोसेरा डोरसेलिस, तो आपका किसका नाम हो गया था, आपका आम की फल मक्खी का। लेकिन तना छेदक की मैं बात करूं तो तना हमेशा क्या होता है, हार्ड होता है, यानी कि रफ होता है, ये याद रखना ना। तना कैसा होता है, हमेशा रफ होता है। तो रफ में लेटा हुआ, अब देखो ये देखिए आप इस पिक्चर में देख सकते हो आप, ये लेटा हुआ ही है ना, इसके ऊपर चिपका हुआ है, तो लेकिन इससे लेटा हुआ पड़ी है आप, है ना। तो तने के तना छेदक होता है, जो तने को छेद करेगा तो वो हमेशा क्या करेगा, रफ के अंतर्गत ही लेटा हुआ मिलेगा। तो रूफो में कुलेटा, यानी कि रफ जगह में लेटा हुआ, रफ जगह में लेटा हुआ, तो रफ में कुलेटा, रूफो में कुलेटा, रूफो में कुलेटा। तो आप दो तीन बार जैसे ही बोलोगे आप तो ये आपको याद हो जाएगा। इस, इसके अलावा मैं इसके फैक्ट्स की मैं बात करूं तो इसके फैक्ट्स क्या होने वाले हैं। ये तने में लार्वी छेद करता है, इसके कंट्रोल हेतु केरोसिन तेल का फुआ छेद में लगाते हैं एवं तने में मोनोक्रोटोफॉस व कीटनाशक का इंजेक्शन भी इसके लिए क्या होता है, प्रभावी रहता है। तो I hope friends कि आप लोगों को ये ट्रिक अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंडों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो जिससे क्या होगा कि अगर ज़्यादा लोग देखेंगे तो उससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही अच्छी से अच्छी ट्रिकें लाता रहूँगा। Thank you friends.